जय हिंद। आज आप यहाँ पे आप अपना डेट देख सकते हैं। हालांकि मैं कम्युनिटी पोस्ट में आपको डाल दिया था, मैं आपको जल्दी ही डॉक्यूमेंटेशन के बारे में वीडियो बनाऊंगा। जैसा कि आपको यहाँ पे instructions for candidate phase one phase first के लिए आपके लिए क्या करना होगा। ये जो एग्जाम से आप घबराइए नहीं, आपका क्या होगा, आपका फिजिकल होगा, फिजिकल में रनिंग नहीं होगा, पी एस टी यानी फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा। और मैं बता दिया हूँ पहले से, आपका हाइट चेस्ट वेट जो भी मेजर होगा, वीडियो आपको लास्ट में आ जाएगी, उसे देख लीजिएगा। अभी हम इस इसमें बात करने चल रहे हैं कि आपका जो H C M A S I A S I का, स्टेनो का और hcm का जो एडमिट कार्ड आपका आया है for the phase first conduct of the P S T and documentation, तो आपको उसमें किस किस चीज़ का ज़रूरत है पूरा अच्छी तरीके से बात करूंगा। खास करके कास्ट सर्टिफिकेट का आपको जो प्रॉब्लम है पूरा अच्छे से मैं दिखाऊंगा कैसे आपको क्या क्या करवा के ले जाना है। तो सबसे पहले आप देख लीजिए आपका ये जो एडमिट कार्ड है ना, आपको एडमिट कार्ड को पूरा ओरिजिनल जो यह है पेज खुला हुआ है, मैं ऊपर नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ऊपर डिटेल फिर ब्लर करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आपका ये जो एडमिट कार्ड है, एडमिट कार्ड का आप एक प्रिंट आउट ले लीजिए, कलर ले सकते हैं या ब्लैक एंड वाइट ले सकते हैं, कैसा भी ले सकते हैं। और आईडी प्रूफ आपको चाहिए एक आधार कार्ड जो भी आप उस समय लगाए रहेंगे, फ़ोटो आईडी ओरिजिनल होना चाहिए। और आपको क्या होगा कि दूसरा नंबर आपको ध्यान देना है कि आपको अपने सेंटर पे एग्जैक्ट टाइम पे जो भी शेड्यूल है आपको टाइम मेंशन किया गया है। थोड़ा सा मैं ऊपर दिखा दे रहा हूँ, जैसे रिपोर्टिंग टाइम यहाँ पे लिखा हुआ है और यहाँ पे ऊपर देखिए यहाँ पे एग्जामिनेशन डेट टाइम और यहाँ पे देखिए यह लिखा हुआ है। अब इस टाइम पे आप अपना पहुँच जाइए, हालांकि ये साढ़े सात बजे का टाइम है। जैसे ये आपको टाइम में प्रॉब्लम होगा ना, ये जीरो सात तीस है, जीरो सात सात बज के तीस मिनट पे, और ये जीरो आठ जीरो जीरो यानी कि आठ बजे ए एम से अट्ठारह छः बजे तक चलेगा। तो चलिए नीचे आ जाते हैं। नीचे हम क्या देखते हैं कि तीसरा नंबर पे कि आपको कोई इंजरी उंजरी हो जाता है तो उसका कोई जिम्मेदारी नहीं लिया जाएगा। कैंडिडेट को ये जो अपने ओन रिस्क पे अपना भाड़ा किराया लगा के आना जाना होगा, ये सब तो नॉर्मल चीज़ है। आप नीचे आइए, यहाँ से आपका पॉइंट नंबर फाइव से आपका मेन चीज़ स्टार्ट होता है। तो यहाँ पे क्या है कि आपको ओरिजिनल कॉपी लाना पड़ेगा डॉक्यूमेंट्स का, ठीक है, ओरिजिनल, और उसके साथ साथ सर्टिफाइड कॉपी ऑफ ऑल, यानी कि मैं आपको इसी तरीके से हिंदी में बता दे रहा हूँ, यहाँ से देख देख कर इस तरीके से करके अब इसको पढ़ दूंगा तो क्या मतलब निकलेगा। डॉक्यूमेंट्स आपके जितने भी लगेंगे, जैसे कि आप एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यानी कि दसवीं बारहवीं का मार्कशीट और सनद, जो जानते हैं ना कि पासिंग सर्टिफिकेट होता है, कुछ लोगों को टेंथ में नहीं मिलता है, कुछ लोगों को ट्वेल्थ में नहीं मिलता है, तो आप आपका जो भी पासिंग सर्टिफिकेट होगा जिस क्लास का उसका ले जाइएगा, नहीं है तो आप मार्कशीट अपना लेकर के जाइएगा। टेंथ और ट्वेल्थ का मार्कशीट मैंडेटरी है, लेकर के जाइएगा। अगर पासिंग सर्टिफिकेट है तो उससे भी लेते जाइएगा। हो गया यहाँ पे एक दो तीन हो गया, टेंथ का मार्कशीट, ट्वेल्थ का मार्कशीट प्लस पासिंग सर्टिफिकेट है तो लेते जाइए, नहीं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। फिर उसके बाद कास्ट सर्टिफिकेट पे आई, कास्ट सर्टिफिकेट किन के लिए लगे, ओबीसी, एससी, एसटी और ओबीसी, एससी, एसटी के लिए। और यहाँ पे ओबीसी वालों के लिए एक यहाँ पे टर्म होता है नॉन क्रीमी non creamy layer वाले लोगों को इसमें एग्जाम्पशन मिलता है, जो कि आपकी सर्टिफिकेट पे होना चाहिए। अभी मैं उसको दिखा दूंगा। और ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट के लिए प्रिस्क्राइब्ड फॉर्मेट में जो दिया गया उस फॉर्मेट में आपका बना हुआ होना चाहिए। अभी इन जिन लोगों को एक सर्टिफिकेट का इशू है, अभी मैं उसको क्लियर कर दूंगा कि कैसे करना है। और ये जो लोग डिपार्टमेंट से हैं, इन लोगों को अपना विजिलेंस या गवर्नमेंट सर्वेंट है, इन लोगों के लिए है डिस्चार्ज सर्टिफिकेट। ये यहाँ यहाँ तक। अब यहाँ पे आते हैं, दो फोटो ले आना है। आप दो फोटो मत ले जाइएगा, और ज़्यादा ले जाइएगा, पाँच छः लेते जाइएगा, फ़ोटोज़ आपके लगेंगे। और अगर आप नहीं डॉक्यूमेंट दिखा पाएंगे तो आपको फेल कर दिया जाएगा। और failure in any event like P S T यानी फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, जिसमें हाइट, चेस्ट, वेट आपका मेजर होगा और डॉक्यूमेंटेशन होगा, अगर आप नहीं दिखा पाते हैं तो आपको वहीं से बाहर निकाल दिया जाएगा। Candidature in the selection process आपको वहीं से एलिमिनेट कर दिया जाएगा, बाहर कर दिया जाएगा, आगे प्रोसेस में नहीं भेजा जाएगा। जो कि फेज़ फर्स्ट यह था। फेज़ सेकेंड में आपका कौन सा प्रोसेस है, आपका एग्जामिनेशन है। फेज़ थ्री में आपका फेज़ थ्री में आपका टाइपिंग और मेडिकल आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे अब ये जो एडमिट कार्ड मिला है यह फेज़ फर्स्ट के लिए है। फिर एग्जामिनेशन के लिए एक नेक्स्ट एडमिट कार्ड आपका आएगा, ओके। और यहाँ पे अगर आप किसी स्टेज पे मतलब पाए जाते हैं कि नहीं आपका सही से डॉक्यूमेंट्स है, तो किसी भी स्टेज पे आपका can cancel कर दिया जाएगा। बस यही सब है। और अडहेयर रहने के लिए अब चलिए आपको मैं यहाँ पे आ जाता हूँ, सीधे कास्ट सर्टिफिकेट के बारे में दिखा देता हूँ। इससे पहले मैं आपको नोटिफिकेशन दिखा देता हूँ कि ये एस सी एस टी के लिए ये आपका फॉर्मेट है, ठीक है। इस फॉर्मेट में आपको दिखाना है। और फिर नीचे आ जाते हैं, नीचे यहाँ पे देखिए ई डब्ल्यू एस के लिए ई डब्ल्यू एस का फॉर्मेट यह है, आप इसी को प्रिंट करवा के इसे बनवा सकते हैं। और यहाँ पे आप अपना पढ़ लीजिए इनकम या पूरा एग्रीकल्चर नोट या पूरे नीचे अपना ध्यान से पढ़ लीजिएगा। और यहाँ पे ओ बी सी का देखिए अनेक्सर डी। अब आप लोग बोले होंगे कि सर ये तो ऑनलाइन होता है, ऐसे होता है, तो ये देखिए ordinarily here that section twenty of the para, ये इससे इस एक्ट के अधिनियम के हिसाब से बना होना चाहिए। तो यह कैसे बनेगा, और यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट या डिप्टी कमिश्नर एसेट्रा का सिग्नेचर रहना चाहिए। या आपसे मैं यही रिकमेंड करूँगा कि आप तहसील पे कम से कम तहसील का तो होना ही चाहिए, तहसील का सिग्नेचर अभी मैं उसे भी दिखाऊंगा। हालांकि आप डीएम का सिग्नेचर जा करवा लिए, डीएम का सिग्नेचर नहीं होता है, उनके प्रभारी प्रभारी होते हैं उस डिपार्टमेंट के, उनका सिग्नेचर होता है। और यहाँ पे देखिए मैं फॉर्मेट का, अब सबका फॉर्मेट सेम होता है, या जो ई डब्ल्यू एस का होता है, ई डब्ल्यू एस का ऑफलाइन बनता है जा कर के सीधे तहसील से वहाँ पे पूरा इसका अच्छे तरीके से इसमें थोड़ा स्ट्रिक्ट है, क्योंकि सभी को सभी लोग ना बनवा पाएँ, इससे जिसे लाभ चाहिए वही उन्हीं लोगों के लिए है। तो चलिए इसका बात करते हैं हम सीधे ओबीसी का एग्जांपल ले लेते हैं। जैसे ओबीसी के एनेक्सर डी है, जो आप ऑनलाइन फॉर्म भरते हैं ना, भरवाते हैं जन सेवा केंद्र, सहज केंद्र जो भी है आपका सीएससी से, कॉमन सर्विस सेंटर से, तो वहाँ पे आपका क्या होगा कि वो लोग ऑनलाइन करते हैं तो आपसे सत्तर अस्सी सौ रुपये जो भी ले लेते हैं। तो उनसे बोलिएगा सेंट्रल वाले फॉर्मेट में बनवाइए, बनाइएगा तो सेंट्रल वाले फॉर्मेट में बनाएंगे। आप यहाँ पे थोड़ा ध्यान से देखिए कि क्या है, दिस इज़ सर्टिफाइड दैट. अब इसको मैं थोड़ा सा आपको यहाँ से इसको ओपन कर ले रहा हूँ।
इसको यहाँ पे ला दिया। अब इसको मैं थोड़ा सा जूम करके आपको इसको थोड़ा सेक्शन दिखा दे रहा हूँ कि कैसे है, ठीक है। अब देखिए दिस इज़ सर्टिफाई, ओहो चलिए यहीं पे आ जाइए। ऐसे आपको इसलिए दिखा रहा हूँ कि आपको ताकि दोनों साथ में ले। दिस इज़ सर्टिफाई दैट, यहाँ पे आपका नाम हो जाएगा, इस जगह पे आपका नाम मैं ब्लर कर दिया हूँ। सन या डॉटर ऑफ, देखिए सन या डॉटर ऑफ श्रीमती, यह देखिए नेम हो गया, मदर का नेम हो गया, विलेज ऑफ टाउन, यहाँ देखिए विलेज ऑफ टाउन हो गया। फिर नीचे देखिए डिस्ट्रिक्ट डिवीजन आपका, आगे देखिए डिस्ट्रिक्ट डिवीजन हो गया, स्टेट हो गया। अब इसके बाद यहाँ पे देखिए community in which, community in which यह हो गया, और ये जो आपका फला फला रेजोल्यूशन है, रेजोल्यूशन के बाद और यहाँ पे आप सीधे आ जाइए द अथॉरिटी इशूइंग अथॉरिटी, यहाँ पे देखिए caste candidate OBC central government service के लिए जो भी लग रहा है। फिर नीचे देखिए श्रीमती या कुमारी क्या है। फिर यहाँ पे सबसे नोट में देखिए द इशूइंग अथॉरिटी का यहाँ पे मेंशन होना चाहिए, resolution of the government India caste, यह देखिए यहाँ पे देखिए, और ऑर्डिनरी सेक्शन। और यहाँ पे एक चीज़ और है कि आपका सीक्वेंस सीक्वेंस नंबर जो भी एप्लीकेशन नंबर रहेगा उसे मेंशन होना चाहिए। जैसे कि इस केस में अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पे जिला, तहसील, आवेदन क्रमांक, प्रमाण क्रमांक, जारी दिनांक, सब कुछ इस पे मेंशन है। मैं सब कुछ ब्लर करके इरेज करके लाया हुआ हूँ। यहाँ पे आपका यही देखिए इसी फॉर्मेट में जब आप ऑनलाइन करवाओगे तो इसी फॉर्मेट में बनेगा। देखिए जो रिजोल्यूशन उसमें दिया गया था, रिजोल्यूशन इतने या date published gazetted of India extraordinary part, यह फला फला section, this is also certified, जो नीचे वाला था पर्सन। और creamy layer non creamy layer आपको कैसे पता करना है ये भी आप जान लीजिए, यहीं पे आपको मैं बता दे रहा हूँ कैसे पता चलेगा। दे दे यह देखिए this is also certified that he or she does not belong to person section creamy layer, cream cream creamy layer से या पर्सन नहीं बिलोंग करते हैं। कॉलम थ्री या government of India department and personnel training O M इतना फला फला number, the latest notification of the government India which is modified, यह देखिए पूरा है। और नीचे आ जाइए, आपको यहाँ पे जो है देखिए यहाँ पे जो हस्ताक्षर है मुहर मुहर होता है, मुहर होता है कि ये लोग जो जनसेवा वाले बनवाते हैं तो उन लोगों से आप मत करवाइएगा, करवा लिए तो कोई दिक्कत नहीं, इसका कोई मतलब नहीं होता। जनसेवा वालों का वैलिड नहीं होगा कि जो लोग जनसेवा वाले का मुहर सिर्फ लगवा के ले जा रहे हैं। देखिए लग गया तो कोई बात नहीं, आप उसको आगे और लगवा लीजिए, वो उसका मुहर यहाँ पे लगा होगा, यहाँ पे इस जगह पे लगा रहता है तो आपको और पेज पे जगह रहता है तहसील का, जहाँ डीएम का जिसका लगवाना है लगवा लीजिए। देखिए डीएम का मैंडेट, डीएम का या तहसीलदार का ऊपर का उसके तहसीलदार से तो ऊपर ही रहना चाहिए, तहसीलदार या तहसीलदार से ऊपर। मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट का ऐसे मुहर लगवा लीजिए, जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ठीक है। तो और यहाँ पे देखिए इस तरीके से आपका संख्या यह सब पूरा यहाँ पे मेंटेन हो जाता है। इस तरीके से वहाँ पे डायरी में मेंटेन किया जाता है। ऐसे आपको सौ दो सौ रुपये जो भी लगेगा आप जा करके वहाँ से करवा लीजिए। ऐसे नहीं तो आपको डॉक्यूमेंट में बाहर किया जाएगा तो आपके लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत होगा, नहीं कुछ हो पाएगा। तो यही है इस वीडियो में, यही कास्ट वाले को बताने में आपको थोड़ा टाइम लगा है। और आपका यह एडमिट कार्ड है, एडमिट कार्ड को आप प्रिंट करवा के बाकायदे से लेते जाइए। यहाँ पे देखिए मेरा एडमिट कार्ड है, ठीक है। मैं इसको ब्लर कर दे रहा हूँ, आपकी स्क्रीन में ब्लर ही होके आएगा पर्सनल डिटेल की वजह से। तो जो भी होगा पर्सनल एक्सपीरियंस वहाँ का, उसके उससे मैं आपको तेईस चौबीस को जो भी डेट होगा उसको मैं जल्द से जल्द लाने की आपको कोशिश करूँगा। सो तब तक आप नेक्स्ट वीडियो के लिए स्टे ट्यून रहिए और चैनल से नहीं जुड़े हैं जुड़ जाइए, जो भी करना हो। और कोई भी कमेंट क्वेरी डाउट होगा, mail ID national cobra cadets फला फला पे सब जगह पे, टेलीग्राम वेलीग्राम पे या कमेंट वमेंट में आप कमेंट करके बता सकते हैं, पूछ सकते हैं। मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। अभी आप टाइम देख लीजिए, आपका टाइम कितना हो रहा है, अट्ठारह अट्ठारह तारीख है आज, या रात का टाइम है, बारह बयालीस ए एम हो रहा है। चलिए ठीक है, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। सो फॉर जय हिंद, जय भारत।